नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं नागरिक शास्त्र का पाठ एक, हमारा सामाजिक जीवन। तो इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे एक दशमलव एक, इसमें हम पढ़ेंगे मनुष्य को समाज की आवश्यकता क्यों अनुभव हुई। एक दशमलव दो, इसमें हम पढ़ेंगे मनुष्य में समाजशीलता। एक दशमलव तीन में हम पढ़ेंगे हमारा विकास और एक दशमलव चार में पढ़ेंगे समाज से क्या तात्पर्य है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है कि पांचवी कक्षा की पाठ्य पुस्तक में मानव की उत्क्रांति किस प्रकार हुई यह तुम सीख चुके हो। हमारा वर्तमान सामाजिक जीवन हजारों वर्षों के विकास का ही परिणाम है। मनुष्य ने घुमक्कड़ी अवस्था से स्थिर सामाजिक जीवन की ओर प्रगति की है। देखिए पांचवी कक्षा में आप पढ़ चुके हैं कि मानव की उत्क्रांति किस प्रकार हुई और जो हमारा वर्तमान सामाजिक जीवन है यह कई वर्षों का ही परिणाम है। मतलब धीरे धीरे विकास होता गया और देखिए हम घुमक्कड़ी अवस्था से इस आधुनिक युग में आ गए हैं। अब चलिए हम पढ़ते हैं एक दशमलव एक, इसमें क्या है, मनुष्य को समाज की आवश्यकता क्यों अनुभव हुई। मतलब मनुष्य को ऐसा क्यों लगा कि हमें समाज में रहना चाहिए। पहले वो समाज में नहीं रहते थे, पहले वो कैसे रहते थे, घुमक्कड़ी अवस्था थी, मतलब उनका कोई अपना ठिकाना नहीं होता था, उनका कोई अपना घर नहीं होता था, वो कहीं पे भी रह जाते थे, ठीक है। तो मनुष्य को ऐसा क्यों लगा कि हमें समाज में रहना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, व्यक्ति तथा समाज के विकास के लिए स्थायी व सुरक्षित सामूहिक जीवन आवश्यक है। देखिए व्यक्ति और समाज दोनों के विकास के लिए सुरक्षित और सामूहिक जीवन बहुत ही आवश्यक है। घुमक्कड़ी अवस्था में मनुष्य स्थायी व सुरक्षित नहीं था। देखिए जब घुमक्कड़ी अवस्था थी तब उस समय मनुष्य सुरक्षित नहीं था और स्थायी भी नहीं था। घुमक्कड़ी अवस्था मतलब मैंने आपको अभी बताया, उनका कोई ठिकाना नहीं होता था, उनका कोई घर नहीं होता था। समूह में रहने से सुरक्षा मिलेगी, इस बात का बोध होने से मनुष्य संगठित रूप में जीवन यापन करने लगा। देखिए मनुष्य को जब इस बात का बोध हुआ कि अगर हम समूह में रहेंगे तो हमें सुरक्षा मिलेगी, तब जाके वो एक साथ आए और फिर रहने लगे। समाज के निर्माण के पीछे यह भी एक प्रमुख प्रेरणा थी और समाज के निर्माण के पीछे यह क्या थी, एक मुख्य प्रेरणा थी। समाज में प्रतिदिन के व्यवहार को सुचारू रूप से चलाने के लिए मनुष्य को नियमों की आवश्यकता अनुभव हुई। देखिए समाज में जो प्रतिदिन का व्यवहार है, मतलब जो हमारी डे टू डे लाइफ है वो अच्छे से चलती रहे, इसके लिए मनुष्य को ऐसा अनुभव हुआ कि हमें नियम बनाने चाहिए।
तब जाके देखिए क्या हुआ, फलस्वरूप, जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, रूढ़ियाँ, परंपराएं, नैतिक मूल्य, नियम और कानून बनाए गए। इस कारण मनुष्य का सामाजिक जीवन और अधिक संगठित और स्थायी हुआ। मतलब जब ये नियम बनाए गए तब जाके मनुष्य का सामाजिक जीवन और भी अधिक संगठित और स्थायी हुआ। ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे एक दशमलव दो मनुष्य में समाजशीलता। देखिए इसमें क्या दिया है कि मनुष्य स्वभावतः समाज प्रिय है। मतलब जो मनुष्य है वह क्या है, एक सामाजिक प्राणी है, मतलब उसको समाज में रहना अच्छा लगता है। हम सभी को एक दूसरे के साथ एक दूसरे के पारस्परिक सहयोग से लोगों के बीच रहना अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पे वही दिया है कि हमें एक दूसरे के साथ और एक दूसरे का सहयोग अच्छा लगता है। सभी के साथ रहना जिस प्रकार आनंद की बात है वैसे ही वह हमारी आवश्यकता भी है। देखिए सभी लोगों के साथ रहना हमें पसंद होता है, हमें अच्छा लगता है, लेकिन ये हमारी आवश्यकता भी है। हमारी अनेक प्रकार की आवश्यकताएं हैं। देखिए हमारी क्या-क्या आवश्यकताएं हैं, भोजन, वस्त्र, निवास आदि हमारी शारीरिक आवश्यकताएं हैं। देखिए हमारी शारीरिक आवश्यकताएं क्या-क्या हैं, भोजन, वस्त्र और निवास, ये क्या है, हमारी शारीरिक आवश्यकता है, मतलब ये हमारी शारीरिक ज़रूरत है। उनके पूर्ण होने पर मनुष्य को स्थिरता मिलती है और जब ये तीनों आवश्यकताएं पूरी हो जाती है तब मनुष्य को स्थिरता मिलती है, मतलब तब मनुष्य स्थिर हो जाता है। परंतु मनुष्य के लिए इतना ही पर्याप्त नहीं होता, क्योंकि हमारी कुछ भावनात्मक और मानसिक आवश्यकताएं भी होती हैं। देखिए लेकिन मनुष्य के लिए इतना ही पर्याप्त नहीं होता, क्योंकि हमारी कुछ भावनात्मक और मानसिक आवश्यकताएं भी होती है, जैसे स्वयं को सुरक्षित अनुभव करना। देखिए यहाँ पे उदाहरण भी दिया है, जैसे स्वयं को सुरक्षित अनुभव करना हमारी भावनात्मक आवश्यकता है। आनंदित होने पर हमें वह आनंद किसी को बताने की इच्छा होती है। दुख में लगता है कि कोई हमारे साथ हो। देखिए जब हम खुश होते हैं तो हमें लगता है कि हम अपना जो खुशी है हमारी वो हम दूसरों के साथ शेयर करें, मतलब दूसरों को भी बताएं। और जब कभी हम दुखी होते हैं तो हमें ये ऐसा लगता है कि हमारे साथ कोई हो। हमारे परिवार के सदस्यों, रिश्तेदारों और मित्रों के सानिध्य में रहना हमें अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि जो हमारे परिवार के सदस्य हैं, हमारे रिश्तेदार हैं या फिर मित्र हैं, उनके साथ रहना हमें अच्छा लगता है। इसके द्वारा ही हमारी सामाजिकता प्रकट होती है और इन सभी चीज़ों के द्वारा ही जो हमारी सामाजिकता है वो प्रकट होती है।
इससे पता चलता है कि मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है, क्योंकि वो बिना समाज के रह ही नहीं सकता। हमें दूसरों के साथ रहना अच्छा लगता है, हमें हमारे परिवार के सदस्यों, रिश्तेदारों और मित्रों के साथ रहना अच्छा लगता है। और जब हम दुखी होते हैं तो सोचते हैं कि कोई हमारे साथ हो। जब हम खुश होते हैं तो सोचते हैं कि हम अपनी खुशी दूसरों के साथ बांटें। तो इन सारी चीज़ों से पता चलता है कि मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है। बोलो और लिखो। ये देखिए इसमें क्या दिया है कि चित्रकला की प्रतियोगिता में आपको प्रथम पुरस्कार मतलब फर्स्ट प्राइज़ मिला है, तो आप उसे अपने पास ही रखेंगे या फिर अपने दोस्तों को भी दिखाएंगे। और जब आप उनको दिखाएं तब आपके पुरस्कार के प्रति उनसे आप किस प्रकार की प्रतिक्रिया की अपेक्षा करते हैं और उनकी प्रतिक्रिया पाकर आपको कैसा लगा। सराहना करने पर बहुत अच्छा लगा, मतलब जब उन्होंने आपकी सराहना की, आपकी तारीफ़ की तो आपको अच्छा लगा और अच्छे चित्र बनाने की प्रेरणा मिली, या फिर आपको क्या-क्या लगा वो सब के बारे में लिखना है। फिर देखिए यहाँ पे आगे क्या दिया है, तुम जानते हो कि भोजन, वस्त्र, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य हमारी मूलभूत आवश्यकताएं हैं। देखिए आपको पता है कि भोजन, वस्त्र, आवास, शिक्षा और स्वास्थ्य ये क्या है, हमारी मूलभूत आवश्यकता है, मतलब ये बहुत ही ज़रूरी आवश्यकताएं हैं। समाज में लोगों के परिश्रम एवं कौशल द्वारा वस्तुएं निर्मित होती हैं। और देखिए जो भी वस्तुएं निर्मित होती हैं वो कैसे निर्मित होती हैं, जब लोग मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, तब जाके ये जो सारी वस्तुएं हैं वो निर्मित होती हैं। शिक्षा और स्वास्थ्य विषयक सेवा सुविधाओं के कारण हम सम्मानपूर्वक जीवन जीते हैं। देखिए शिक्षा और स्वास्थ्य विषयक जो भी सेवाएं हैं उनकी वजह से ही हम सम्मानपूर्वक जीवन जीते हैं। ये सारी बातें हमें समाज में उपलब्ध होती हैं। विभिन्न उद्योगों, व्यवसायों से हमारी आवश्यकताएं पूर्ण होती हैं। और देखिए जो हमारी आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति कैसे होती है, जो उद्योग है, व्यवसाय है, उन्हीं की वजह से हमारी आवश्यकताएं पूर्ण होती हैं। जैसे हमें देखिए यहाँ पे एक उदाहरण भी दिया है कि हमें पढ़ाई करने के लिए किसकी ज़रूरत होती है, पुस्तकों की ज़रूरत होती है। और पुस्तकों के लिए किसकी ज़रूरत होती है, कागज़ की ज़रूरत होती है, क्योंकि बिना कागज़ के तो पुस्तक बनेगी नहीं, है ना। और देखिए यहाँ पे क्या दिया है, इससे कागज़ निर्माण उद्योग, छापा खाना और पुस्तक सिलना, जिल्द व्यवसाय आदि उद्योगों का विकास होता है। और देखिए इसकी वजह से क्या-क्या होता है, जो कागज़ निर्माण उद्योग है, छापा खाना मतलब जहाँ पे पुस्तकों की छपाई होती है और पुस्तक को जहाँ पे बाइंड मतलब सिला जाता है, ये सब जो उद्योग हैं उनका भी विकास होता है। अनेक लोगों का इसमें योगदान रहता है और इसमें कई सारे लोगों का योगदान रहता है, क्योंकि कोई एक इंसान इस काम को नहीं कर सकता। ये जो सारे काम हैं उसको करने के लिए कई सारे लोगों की ज़रूरत पड़ती है। समाज के विभिन्न व्यवसायों द्वारा हमारी आवश्यकताएं पूर्ण होती हैं। इसके द्वारा हमारी क्षमताओं और कौशलों का विकास होता है। समाज में मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। समाज की सुरक्षा, सराहना, प्रशंसा, सहयोग आदि घटकों के लिए हम सभी एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। और सबसे ज़रूरी बात देखिए, जो समाज की सुरक्षा है, सराहना है, प्रशंसा है, सहयोग, इन सभी के लिए हम एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। मतलब देखिए, जैसे हमारी कोई ज़रूरत है तो उसको कौन पूरा करेगा? समाज ही तो पूरा करेगा। सपोज़ करिए कि हमें कुछ सामान चाहिए तो हम कहाँ से जाके लेते हैं? दुकान से लेते हैं। दुकान भी समाज में ही आता है, ठीक है। तो हम अनेक चीज़ों के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, इसलिए हमारा सामाजिक जीवन परस्परावलंबी होता है। इसलिए हमारा सामाजिक जीवन कैसा होता है? परस्परावलंबी, मतलब एक दूसरे पर निर्भर होता है। करके देखो, क्या करके देखना है? देखिए, सुबह उठने के बाद आपको किन किन वस्तुओं की आवश्यकता होती है इसकी सूची बनाइए और उनमें से कम से कम पाँच वस्तुओं को बनाने और आप तक पहुंचाने की प्रक्रिया में किस किस का सहयोग होता है वह ढूंढो, वह आपको ढूंढना है, ठीक है। अब चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। एक दशमलव तीन हमारा विकास। देखिए हमारा विकास कैसे होता है यहाँ पे हम वो पढ़ेंगे। प्रत्येक मनुष्य में स्वभावतः कुछ गुण और क्षमताएं होती हैं। देखिए जो मनुष्य है उसमें कुछ गुण और कुछ क्षमताएं होती हैं, वे सुप्त अवस्था में होती हैं, मतलब वो इनएक्टिव होती हैं। समाज के कारण ही मनुष्य के सुप्त गुणों का विकास होता है। और देखिए समाज की ही वजह से जो मनुष्य के इनएक्टिव क्वालिटीज़ मतलब इनएक्टिव गुण होते हैं उनका विकास होता है। एक दूसरे से बोलने के लिए हम भाषा का सहारा लेते हैं, परंतु वह भाषा हमें जन्म से ज्ञात नहीं होती। देखिए एक दूसरे से जब हम बात करते हैं तो किसका यूज़ करते हैं? भाषा का यूज़ करते हैं। लेकिन जब हम जन्म लेते हैं तब हमें भाषा नहीं आती। ये हम भाषा कहाँ पे सीखते हैं? धीरे धीरे समाज में ही सीखते हैं। सबसे पहले हम कौन सी भाषा सीखते हैं? जो हमारे परिवार में बोली जाती है उस भाषा को हम सबसे पहले सीखते हैं। यदि हमारे पड़ोसी भिन्न भाषा बोलने वाले होते हैं तो उस भाषा से भी हमारा परिचय होता है। और अगर हमारे पड़ोसी अलग भाषा बोलने वाले होते हैं तो उस भाषा को भी हम पिकअप कर लेते हैं, मतलब उस भाषा का भी ज्ञान हमें हो जाता है। विद्यालय में भी विभिन्न भाषाएं सीखने का अवसर मिलता है और हमारे स्कूल में भी हमें कई सारी भाषाएं सीखने का मौका मिलता है।
फिर देखिए आगे, हमारे पास स्वतंत्र विचार करने की भी क्षमता होती है। और देखिए, हमारे पास स्वतंत्र विचार मतलब किसी की पराधीनता में नहीं, एकदम स्वतंत्र विचार करने की क्षमता होती है। जैसे विद्यालय में सभी विद्यार्थियों को एक ही विषय पर निबंध लिखने के लिए दिया जाता है, परंतु कोई भी दो निबंध एक जैसे क्यों नहीं होते? क्योंकि सबके विचार अलग-अलग होते हैं। देखिए यहाँ पे उदाहरण में क्या दिया है कि स्कूल में सभी विद्यार्थियों को एक ही विषय पर निबंध लिखने के लिए दिया जाता है, लेकिन कोई भी दो निबंध एक जैसे क्यों नहीं होते? क्योंकि सबकी अपनी विचारधारा है, मतलब सब लोग अलग-अलग सोचते हैं। समाज के कारण ही हमारी भावनात्मक क्षमता और विचार शक्ति में वृद्धि होती है। और देखिए, समाज की ही वजह से जो हमारी भावनात्मक क्षमता है और विचार शक्ति मतलब सोचने की शक्ति, उसमें वृद्धि होती है, मतलब वो बढ़ती है। समाज के कारण हमें अपने विचार और भावनाएं अभिव्यक्त करने का अवसर मिलता है। और देखिए, जो हमारे विचार और भावनाएं हैं उनको अभिव्यक्त करने का अवसर किससे मिलता है? समाज के कारण ही मिलता है। समाज के फलस्वरूप मनुष्य के कलात्मक गुणों का विकास भी होता है। देखिए, समाज की ही वजह से जो मनुष्य के अंदर कलात्मक गुण होते हैं, मतलब जो कलाएं होती हैं, उनका भी विकास होता है। जैसे यहाँ पे देखिए, गायक, चित्रकार, वैज्ञानिक, साहसी वीर, सामाजिक कार्य करने वाले विभिन्न व्यक्तियों के गुणों का विकास समाज के प्रोत्साहन व समर्थन से ही संभव होता है। उन्हें प्राप्त होने वाला यह प्रोत्साहन भी उतना ही महत्वपूर्ण होता है। देखिए, जो कलाकार हैं, जैसे कि गायक हो गए, चित्रकार हो गए, वैज्ञानिक हो गए, साहसी वीर हो गए, इनके गुणों का विकास कैसे होता है? जब समाज इनको प्रोत्साहन देता है तभी इनका विकास संभव हो पाता है। क्योंकि कोई चित्रकार है, अगर उस चित्रकार के चित्र को कोई पसंद ही नहीं करेगा तो फिर जो उसके गुण हैं उनका विकास कैसे होगा? तो यहाँ पे यही लिखा है कि व्यक्ति के जो कलात्मक गुण हैं उनका विकास समाज के प्रोत्साहन से ही संभव हो पाता है। अब यहाँ पे एक दशमलव चार है, समाज किसे कहते हैं? समाज में स्त्री, पुरुष, वयस्क, वृद्ध, छोटे लड़के लड़कियाँ सभी का समावेश होता है। हमारे परिवार हमारे समाज के घटक होते हैं। देखिए, जो हमारे परिवार है वो क्या होते हैं? समाज का ही एक हिस्सा होते हैं। समाज में विभिन्न गुट, संस्थाएं और संगठन होते हैं। लोगों में पारस्परिक संबंध, व्यवहार, उनके बीच के आदान प्रदान आदि का समावेश समाज में ही होता है। देखिए, लोगों में एक दूसरे से संबंध, उनका व्यवहार, ये सब किस में आते हैं? समाज में ही आते हैं। मनुष्यों के जत्थे या भीड़ को समाज नहीं कहते। देखिए, यहाँ पे क्या लिखा है कि मनुष्य के जत्थे या फिर भीड़ इकट्ठा हो जाए तो उसे समाज नहीं कहते हैं, बल्कि जब किसी समान उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए लोग एकत्रित आते हैं तब उनका समाज बनता है। मतलब जब किसी एक उद्देश्य को पूर्ण करने के लिए सभी लोग एक साथ आते हैं तब उनका समाज बनता है। भोजन, वस्त्र, आवास और सुरक्षा जैसी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए हमें समाज में स्थायी शासन व्यवस्था निर्माण करनी पड़ती है। देखिए, जो हमारी आवश्यकता है जैसे कि भोजन, वस्त्र, आवास और सुरक्षा, इन आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए हमें समाज में स्थायी शासन मतलब नियम और कानून बनाने पड़ते हैं। ऐसी व्यवस्था के बिना समाज के दैनिक व्यवहार पूर्ण नहीं हो सकते और अगर ये व्यवस्थाएं ना हो, कोई नियम ना हो, तो जो हमारा दैनिक व्यवहार है वो पूर्ण नहीं हो सकता। समाज का अस्तित्व बने रहने के लिए व्यवस्था का होना आवश्यक है। देखिए, अगर हम चाहते हैं कि समाज बना रहे तो व्यवस्था भी रहनी चाहिए। जैसे देखिए यहाँ पे एक उदाहरण दिया है कि अनाज की आवश्यकता पूर्ण करने के लिए खेती करना आवश्यक है। खेती से संबंधित सभी कार्यों को पूर्ण करने के लिए विभिन्न संस्थाओं का निर्माण करना पड़ता है। देखिए, जैसे यहाँ पे उदाहरण में क्या कह रहा है कि अनाज की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए किसकी ज़रूरत है? खेती, मतलब खेती करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब खेती होगी तभी उसमें से अनाज मिलेगा। और खेती से संबंधित जो भी खेती से संबंधित हैं सभी कार्यों को पूर्ण करने के लिए विभिन्न संस्थाओं का निर्माण करना पड़ता है। खेती के औजार बनाने के कारखाने, किसानों को ऋण देने के लिए बैंक, उत्पादित माल बेचने के लिए उपज मंडी जैसी व्यापक व्यवस्था का निर्माण करना पड़ता है। देखिए क्या-क्या निर्माण करना पड़ता है बस खेती के लिए। जो खेती में औजार लगते हैं, मतलब खेती करने के लिए जिन औजारों की ज़रूरत होती है उन औजारों को बनाने के लिए कारखाने बनाने पड़ते हैं और किसानों को ऋण देने के लिए मतलब लोन देने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है? बैंक की। और जो खेत में उत्पादित हो रहा है उसको बेचने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? मंडी, मतलब मार्केट की, क्योंकि अगर मार्केट ही नहीं होगा तो फिर जो उत्पादित माल है उसको बेचेंगे कहाँ? इसलिए इन सारी जो संस्थाएं हैं इनका निर्माण करना पड़ता है। ऐसे विभिन्न व्यवस्थाओं द्वारा समाज को स्थिरता प्राप्त होती है और ये जो सारी विभिन्न व्यवस्थाएं हैं इन्हीं के द्वारा समाज को स्थिरता प्राप्त होती है। अगले पार्ट में हम भारत की सामाजिक विविधता का परिचय प्राप्त करेंगे। अब देखिए यहाँ पे प्रश्न उत्तर है, तो इसका वीडियो मैं अपलोड कर दूंगी जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.